हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की गणित की प्रश्नावली 9.1 के बचे हुए उन सभी सवालों का आज हम लोग अध्ययन करेंगे जो हमने पिछले वाले वीडियो में नहीं चर्चा किए थे। प्यारे बच्चों, अगर आपने इसके इससे पिछले वाला वीडियो देखा तो आज की वीडियो आपको एकदम मक्खन सी जैसी समझ में आने वाली प्यारे बच्चों। अगर नहीं देखा तो आप वो वीडियो देखकर तभी इस वीडियो को देखना स्टार्ट कीजिएगा, क्योंकि वहां पर सारे सवाल basic to process to process बताए गए प्यारे बच्चों। तो आज हम उन सभी सवालों का अध्ययन करेंगे। चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नया आए होंगे तो एक काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में वीडियो पसंद आता दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक करके सपोर्ट जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। भाई स्क्रीन पे आपको प्रश्न नंबर 9 दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से सवाल को पढ़िए और साथ साथ में हम लोग भी सवाल को पढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या कह रहा है, हम लगाते हैं, आप समझिएगा। और अगर कहीं भी कोई डाउट आता है तो कमेंट सेशन में आप प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। क्या करा, एक मीनार के पाद बिंदु से एक मीनार है जो कि 50 मीटर ऊंचाई है प्यारे बच्चों। नीचे वाली लाइन में लिखा है मीनार की ऊंचाई जो है 50 मीटर है। यानी कहने का मतलब है कि भाई अगर हम एक मीनार मान लेते हैं और मीनार की ऊंचाई जो है 50 मीटर दे दें, यानी यहां से लेके यहां तक की जो ऊंचाई है वो 50 मीटर है। मीनार की ऊंचाई 50 मीटर है और कह रहा है कि मीनार के पाद बिंदु से एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 अंश है। मीनार का पाद बिंदु ये होता है, मतलब नीचे वाला बिंदु, और ये हो गए भाई भवन, ये आपकी मीनार और ये आपकी भवन। ठीक, ध्यान से, मीनार के पाद बिंदु से भवन के शिखर का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण, भवन के शिखर का उन्नयन कोण कितना है, 30 अंश है। ये ये यहां से कोई मीनार के पाद बिंदु से खड़ा होकर भवन के शिखर को देख रहा था तो उन्नयन कोण कितने अंश का बन रहा था भाई, 30 अंश का बन रहा था। ध्यान से देखो, अगर अब आगे क्या करा, और भवन के पाद बिंदु से, भवन के पाद बिंदु से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण, मीनार का शिखर ये है और भवन का पाद बिंदु ये है, भवन के पाद बिंदु से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण कितना है प्यारे बच्चों, 60 अंश है। क्या है, 60 अंश है। तो आगे कह रहा है कि मीनार की ऊंचाई 50 मीटर है तो भवन की ऊंचाई बताओ। भवन की ऊंचाई तो हम मान ले अगर एच, तो आराम से भवन की ऊंचाई ज्ञात करेंगे। नाम देते हैं ए बी सी और डी। चलिए, तो माना माना भवन की जो ऊंचाई है वो कितनी है प्यारे बच्चों, एच। माना, आराम से बिल्कुल मक्खन वाले तरीके से हम लोग लगाएंगे। माना भवन की ऊंचाई एच, भवन की ऊंचाई क्या है, एच है।
भवन की ऊंचाई कितनी है एच। क्या आप इतनी बात समझ पा रहे हैं? अब हम हल करेंगे, दोनों त्रिभुज को हल करते हैं बस। त्रिभुज डीसीबी में, बड़े वाले त्रिभुज में, त्रिभुज डीसीबी में हमको लंब पता है और आधार की जरूरत है, तो लंब और आधार किसमें आते हैं भैया? टेन में। तो टेन थीटा के स्थान पे भैया साठ है, टेन साठ बराबर लंब बटे आधार। तो गाइस लंब जो है आपका यहाँ सीडी है या डीसी है, और आधार जो है बीसी है, आधार जो है बीसी है, समझ पा रहे हैं आप? अब टेन साठ अंश का मान करड़ी में तीन होता है, क्या होता है? करड़ी में तीन बटे एक लिख सकते हैं। और डीसी का जो मान है वो पचास है और जो बीसी है वो क्रॉस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो अंडर रूट तीन बीसी आ जाएगा और पचास का गुणा एक में कर देंगे पचास आ जाएगा। ठीक, अंडर रूट तीन को इधर कर देते हैं तो भाई आ जाएगा पचास बटे करड़ी में तीन। परमेयीकरण करते हैं, परमेयीकरण करते समय अंडर रूट तीन का गुणा अंडर रूट तीन से भाग, तो पचास का गुणा करड़ी तीन में करेंगे तो भाई पचास करड़ी में तीन आएगा और इनका गुणा इनसे कर देंगे तो तीन हो जाएगा। इस बात को हमको ध्यान देना है कि जो बीसी की वैल्यू आई है प्यारे बच्चों वो पचास कड़ी में तीन बटे तीन आया है। ठीक, ये बीसी की वैल्यू आई है। ठीक, ये बीसी की वैल्यू आई है पचास कड़ी में तीन बटे तीन, यानी यहां से लेके यहां तक। अब मुझे भवन की ऊंचाई ज्ञात करना है। अब सोचो ये आपको मिल गया, ये ज्ञात करना है तो आराम से ज्ञात कर लेंगे त्रिभुज ए बी सी में। आइए इधर देखते हैं हम लोग, त्रिभुज ए बी सी में। अब त्रिभुज ए बी सी में लंब और आधार का अनुपात टेन में आता है तो टेन तीस ले लेंगे, टेन तीस बराबर लंब कौन है आपका ए बी है और आधार कौन है प्यारे बच्चों बी सी है। ठीक, इसकी वैल्यू एक बटे करड़ी में तीन होता है और ए बी की वैल्यू आपने एच माना है और बी सी की वैल्यू ये रखे हैं आप पचास करड़ी में तीन, क्या पचास करड़ी में तीन बटे क्या हो गया तीन। अब गाइस अगर हम तीन का गुणा ऊपर लेके कर दें, तीन का गुणा एच में हो जाएगा एक बटे करड़ी में तीन बराबर तीन एच बटे पचास करड़ी में तीन, तीन है। ठीक, अब इधर से देखिए आप देख पा रहे होंगे कि ये एक चीज क्या हो जा रहा है, कैंसिल हो जा रहा है, तो आपके सामने बचा एक बटे एक बराबर तीन एच बटे पचास। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो तीन एच बराबर पचास, एच बराबर पचास बटे तीन, भाग दे दीजिए प्यारे बच्चों तो आपको आंसर मिल जाएगा।
तो ये आप इसे भाग देंगे तो 16 बार जाएगा, 16 तिया अड़तालीस, दो बचेगा शेष, ये लिख सकते हैं। तीन सोलह में अड़तालीस और दो पचास मीटर। तो मीनार की जो भवन की जो ऊंचाई आएगी प्यारे बच्चों वो इस रूप में आ जाएगी। ठीक, भवन की जो ऊंचाई होगी ये आपकी इस प्रकार प्राप्त हो जाता है प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको ये सवाल जरूर समझ में आया होगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर 10 की। दस, दसवां सवाल आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है, एक 80 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान ऊंचाई वाले दो खंभे लगे हुए हैं। इस बात को ध्यान देना। अब क्या करा, एक भैया 80 मीटर चौड़ी सड़क है, यानी सड़क की चौड़ाई 80 मीटर है, आमने सामने दो ठो खंभे लगे हैं, दोनों खंभों की जो ऊंचाई है वो सेम टू सेम है, यानी दोनों खंभों की ऊंचाई समान है। इस बात को आप समझ पाए? चलिए आगे क्या कर रहा है, इन दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से, बीचों बीच नहीं कहा है, बीच में एक बिंदु मान लेते हैं सड़क ए और बी थी, बीच में इसके सड़क के बीच में कोई भी एक बिंदु पी है, जहां से जहां से खंभों के शिखर का उन्नयन कोण क्रमशः 60 और 30 है, तो क्रमशः 60 और क्या है 30। तो प्यारे बच्चों 60 और 30, तो आइए 60 और 30 बना लेते हैं हम लोग। तो ये जो उन्नयन कोण होगा वो 60 होगा, और यहां से यहां तक जो ये वाले उन्नयन कोण है वो उन्नयन कोण क्या हो जाएंगे, 30 अंश हो जाएंगे। ठीक, तो ये उन्नयन कोण क्या हो जाएगा, 30 अंश हो जाएगा। ठीक, क्या इतनी बात आप समझ पा रहे हैं? यानी उन्नयन कोण 60 और 30 हो गया। आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है खंभों की ऊंचाई और खंभों से बिंदु की दूरी ज्ञात कीजिए, यानी यहां इस, इस खंभों से इसकी दूरी बताना है। तो मान लेते हैं ए इस खंभे से इसकी दूरी x है, तो जो प्यारे बच्चों बची हुई दूरी हो जाएगी वो 80 माइनस क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। और मान लेते हैं खंभों की ऊंचाई जो है वो h है, खंभों की ऊंचाई जो है वो क्या है, h। तो भाई खंभों की ऊंचाई इसकी भी h हो जाएगी क्योंकि सेम टू सेम ऊंचाई वाले हैं, तो नाम दे देते हैं ए बी सी और इसका नाम क्या देते हैं, डी दे देते हैं। आइए हम दोनों त्रिभुज हल करेंगे और बिल्कुल आसान तरीके से सवाल समाप्त हो जाए।
देखिए सबसे पहले अगर हम हल करें तो इसको हल करते हैं, डी ए पी, त्रिभुज डी ए पी में ना भैया लंब और आधार का अनुपात आता है टेन में, तो टेन साठ बराबर लंब, लंब कौन है डी ए और आधार कौन है भैया ए पी है। अब डी ए की जो वैल्यू है वो कितना है एच है, और ए और पी की वैल्यू कितनी है एक्स है, ठीक। टेन साठ की वैल्यू होती करड़ी में तीन और यहाँ एच बटे एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो एच बराबर आ जाएगा अंडर रूट तीन एक्स, समीकरण नंबर आप एक दे दो, ठीक। समझ पाए यहां तक? यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे दूसरे त्रिभुज की, सी बी पी, त्रिभुज सी बी पी में एंगल जो बना है भाई वो कौन है टेन तीस अंश बराबर लंब कौन है वही एच, और आधार कौन है इस बार 80 माइनस कौन है एक्स है। आइए इसकी वैल्यू रखते हैं, तो इसकी वैल्यू एक बटे करड़ी में तीन एच बटे अस्सी minus x, cross multiply, cross multiply करेंगे तो आइए क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। 80 माइनस एक्स का गुना एक से करेंगे तो वही आएगा 80 माइनस एक्स, और यहाँ अंडर रूट तीन का गुना एच से कर देंगे तो अंडर रूट तीन एच आ जाएगा। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही है प्यारे बच्चों? इतनी बात क्लियर हो पा रही है? अब आप देखिए एच के स्थान पे हम अंडर रूट तीन एक्स रख सकते हैं समीकरण एक से, तो h के स्थान पे अंडर रूट तीन एक्स रख सकते हैं, ठीक, तो रख देते हैं। तो 80 माइनस एक्स बराबर अंडर रूट तीन, h के स्थान पे अंडर रूट तीन एक्स रख रहे हैं, ध्यान से 80 माइनस क्या हो गया x हो गया, अंडर रूट तीन का गुणा अंडर रूट तीन से करेंगे तीन एक्स आ जाएगा, ये प्लस एक्स उधर माइनस एक्स उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस एक्स हो जाएगा, तीन एक चार एक्स हो जाएगा और ये अस्सी आ जाएगा, चार एक के चार बीस चौके अस्सी, एक्स बराबर बीस। यानी आप कुछ समझ पाए प्यारे बच्चों, इस खंभे से उस बिंदु की दूरी 20 मीटर है और इस खंभे से इस बिंदु की दूरी 60 मीटर है, क्योंकि 80 में से 20 घटा देंगे 60 आ जाएगा, ठीक। अब ये चीज लिख देते हैं, तो डीए खंभे से, डीए खंभे से बिंदु P की दूरी, बिंदु P की दूरी, बिंदु P की दूरी जो होगी वो कितनी आएगी 20 मीटर। तो अगला जो खंभा होगा बीसी, बीसी खंभे से बिंदु P की दूरी, बिंदु P की दूरी 80 में 20 घटा देते हैं तो भाई 60 मीटर आएगा। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? अभी इसमें एक चीज और पूछ रहा था भाई, खंभे की ऊंचाई, खंभे की ऊंचाई आपको समीकरण एक से मिल जाएगा। तो समीकरण एक से, समीकरण एक क्या कह रहा है, समीकरण एक कह रहा है भाई देख लीजिए, h equal to under root तीन एक्स, एक्स की वैल्यू भैया बीस है, तो h की वैल्यू आ गई बीस करड़ी में तीन, यानी खंभे की जो ऊंचाई है वो बीस करड़ी में तीन है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपके दोनों प्रश्न क्या हो जाते हैं, कंप्लीट हो जाते हैं, दस नंबर के दोनों प्रश्न। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। फिर हम चर्चा करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की। तो गाइस हम बात करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की। क्या कर रहा है, एक नहर के एक तट पर एक टीवी टावर ऊर्ध्वाधर खड़ा है। ये देखिए आपके यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है कि ये जो टीवी है, टीवी का जो टावर है ये एक नहर के किनारे ऊर्ध्वाधर खड़ा है। टावर के ठीक सामने दूसरे तट के एक अन्य बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है। टावर के इस जो ये नहर का एक किनारा, नहर के दूसरे किनारे पर एक बिंदु सी है जहां से टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है। आगे कह रहा है इसी तट पर, इसी तट से 20 मीटर की दूरी पर एक बिंदु डी है जहां से शिखर का उन्नयन कोण 30 अंश है। तो आगे क्या कर रहा है, तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, और साथ में नहर की चौड़ाई। तो हमने माना है नहर की चौड़ाई x है और टावर की ऊंचाई h है, तो ये चीज यहां पर लिख लेते हैं। माना टावर की ऊंचाई, टावर की जो ऊंचाई है वो कितनी है, h है, और नहर की चौड़ाई, नहर की चौड़ाई, ठीक। अब दोनों त्रिभुज को हम लोग धीरे धीरे करके हल कर लेते हैं। सबसे पहला त्रिभुज हल करेंगे ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी में अब ध्यान से देखिए, त्रिभुज एबीसी में लंब और आधार का अनुपात केवल टेन में आता है, तो टेन थीटा के स्थान पे साठ है और लंब कौन है, ए बी है, और आधार कौन है भैया, बी सी है। टेन साठ की वैल्यू अंडर रूट तीन होता है और ए बी की वैल्यू आपने एच मान के रखा है और बी सी जो है एच एक्स है। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो एच गुणा हो जाएगा एक में और अंडर रूट तीन का गुणा एक्स से हो जाएगा तो अंडर रूट तीन एक्स हो जाएगा। ठीक, समीकरण नंबर एक। अब हम दूसरा त्रिभुज हल करेंगे त्रिभुज ए डी बी में।
त्रिभुज ए डी बी में, त्रिभुज ए डी बी में जो ट्रायंगल है वो कौन है, तीस का है, तो टेन तीस बराबर लंब, लंब कौन है, ए बी है, और आधार कौन है इस बार, बी डी है। ठीक, चलिए इसकी वैल्यू एक बटे करड़ी में तीन। अब ए बी, ए से लेके बी की दूरी कितनी है, एच है, और बी से लेके डी के बीच की दूरी बीस प्लस एक्स है, बीस प्लस एक्स। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो 20 प्लस एक्स का गुणा एक में करेंगे तो 20 प्लस एक्स ही आएगा, और अंडर रूट तीन का गुणा एस से करेंगे तो अंडर रूट तीन एच एच आएगा। ठीक, अंडर रूट तीन एच। अब आप देखिए समीकरण एक से अंडर रूट समीकरण एक से x का मान आपने, h का मान आपने निकाला है, तो हम समीकरण एक से h का मान यहाँ रख सकते हैं। h बराबर कितना है, अंडर रूट तीन एक्स है। आइए ये वैल्यू हम यहाँ पर रखते हैं, तो ये वैल्यू जब h के स्थान पे ये रखना, ध्यान देना केवल, तो यहाँ 20 प्लस क्या आ जाएगा, x आएगा, अंडर रूट तीन होगा, और x h के स्थान पे अंडर रूट तीन एच रखना, अंडर रूट तीन एक्स रखना प्यारे बच्चों, देख लीजिए। अब इनका गुणा इनसे कर देंगे तो तीन एक्स हो जाएगा और ये 20 प्लस एक्स हो जाएगा। ये x उधर की तरफ चला जाए प्यारे बच्चों तो ये प्लस x उधर जाएगा तो माइनस एक्स होगा, तीन एक्स में से एक एक्स घट जाएगा दो एक्स, और ये 20 आ जाएगा, दो दहम में 20, तो x की वैल्यू जो है 10 मीटर, यानी जो नहर की चौड़ाई है, नहर की जो चौड़ाई है वो प्यारे बच्चों बीस दस मीटर है। नहर की जो चौड़ाई है वो कितना है, दस मीटर है। अब हम समीकरण एक से टावर की ऊंचाई भी ज्ञात कर सकते हैं। तो समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है h equal to under root तीन एक्स, एक्स का मान कितना है दस, तो h की वैल्यू आ गई दस करड़ी में तीन, अंडर रूट तीन का मान रखना चाहो तो रख दो, नहीं तो छोड़ दो प्यारे बच्चों। तो ये आ गए भैया टीवी टावर की ऊंचाई दस कड़ी में तीन और नहर की चौड़ाई दस मीटर। लिखना चाहो तो आप अंत में ये जरूर लिख दीजिएगा, नहर की चौड़ाई, नहर की चौड़ाई कितना है, नहर की जो चौड़ाई है वो दस मीटर है, और टावर की जो ऊंचाई है, जो टावर की ऊंचाई है वो कितना है, दस कड़ी में तीन है। ठीक, ये है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका ग्यारह नंबर प्रश्न कंप्लीट होता है। I hope कि आपको प्रश्न नंबर ग्यारह भी बिल्कुल समझ में आया होगा।
बस पिछले सवाल के जैसा, तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर बारह की। आपके स्क्रीन पे बारह नंबर प्रश्न दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कह रहा है, सात मीटर ऊंचा भवन, सात मीटर ऊंचा भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है। पहले समझ लीजिए कि ये सात मीटर ऊंचा कोई भवन हो गया, ये सात मीटर कोई ऊंचा भवन हो गया जो ए और क्या है, बी है, ठीक। अब यहां से एक केबल टावर, जिसपे केबल टावर ये हो गया, ठीक। यहां से जो भवन के, यहां से जब केबल के टावर को देखा गया तो केबल के टावर का शिखर का उन्नयन कोण कितना है प्यारे बच्चों, केबल के टावर के शिखर का उन्नयन कोण जो है साठ अंश है, ठीक। कितना है, साठ अंश। क्या इतनी बात आपको समझ में आई? आगे क्या करा है, इसके पाद का अवनमन कोण पैंतालीस अंश है, मतलब यहां से केबल टावर के पाद बिंदु को देखा गया तो अवनमन कोण यहां पर बनेगा ऊपर पैंतालीस अंश है, ठीक। तो अगर हम इनको मिला देते हैं ऐसे करके, अब ध्यान से देखिए, ये 45 है तो ये भी 45 हो जाएगा भैया। हम इनको कहते हैं एकांतर अंतःकोण, समझे। अब केवल नामकरण करना है, ए फिर ये बी, ये सी, ए बी हो गया है क्या, चलो कोई दिक्कत नहीं, ये सी रख लेते हैं, इनको डी रख देंगे, इनको हम ई रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास 26 वर्ड हैं, चाहे जो भी रख सकते हैं प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपसे क्या पूछा, लास्ट में पूछा है कि लास्ट में क्या पूछा है प्यारे बच्चों, किसकी ऊंचाई पूछा है, केबल टावर की ऊंचाई पूछा है, हाँ। तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करना, तो भैया टावर की ऊंचाई हम मान लेते हैं एच, माना माना टावर की ऊंचाई, टावर की ऊंचाई जो है वो कितना है, एच है। माना टावर की ऊंचाई कितनी है, एच है। बात समझे आप। अब हम आइए दोनों त्रिभुज को आसान तरीके से हल कर लेते हैं। देखो अगर भैया ये सात है तो ये भी यहां से यहां तक तो सात होना ही होना है, ठीक। चलिए अब देखते हैं त्रिभुज हम हल करते हैं। सबसे पहले त्रिभुज हल करेंगे प्यारे बच्चों ए बी ई, पहले ये ज्ञात करेंगे, ठीक। त्रिभुज ए बी ई में, त्रिभुज ए बी ई में, त्रिभुज ए बी ई में जो एंगल है वो 45 है और tan 45 बराबर होता है लंब बटे आधार। लंब कौन है भैया, ए बी है, और आधार कौन है, बी ई है। तो इसकी वैल्यू एक होती है और ए बी की वैल्यू सात है, बी ई क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो बी ई बराबर सात मीटर।
यानी कहने का मतलब है कि इनके भी बीच की जो दूरी है वो भी कितना है, सात है। अभी आप लोगों ने ज्ञात किया। अगर ये सात है तो ये भी तो सात हो जाएगा, बताओ। ठीक, तो अब हम हल करेंगे त्रिभुज सी डी ए में। अगला त्रिभुज कौन सा लेंगे, त्रिभुज सी डी ए में। अब त्रिभुज सी डी ए में ये इतना चाहिए, यहां से लेके यहां तक की दूरी चाहिए, क्योंकि यहां से लेके यहां तक की दूरी पता है। तो त्रिभुज सी डी ए में ये और ये किसमें आता है भैया, टेन में। तो टेन साठ बराबर वही लंब बटे आधार। अब बता दो जरा सा भैया, लंब कौन है, सी डी है, और आधार कौन है, ए डी है। अब हम केवल वैल्यू रख देते हैं जरा सा। टेन साठ की वैल्यू करड़ी में तीन है। अब सी डी, सी से ली, सी से डी के बीच की दूरी नहीं पता है, परंतु ए और डी की वैल्यू पता है, सात है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो सी डी की वैल्यू आ जाएगी सात करड़ी में तीन मीटर। किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए प्यारे बच्चों। अब हम ज्ञात करेंगे टावर की ऊंचाई। टावर की ऊंचाई, चलिए टावर की ऊंचाई, तो टावर की ऊंचाई को हम h से व्यक्त करते हैं ना, तो h बराबर क्या होगा बताओ। टावर की ऊंचाई हो जाएगी ये और ये मिलकर, यानी ईडी प्लस क्या हो जाएगा CD, यही ना। तो ईडी की वैल्यू आपने निकाला है, ईडी की वैल्यू आपको सात पहले से दिया है, और सीडी, सीडी की वैल्यू आपने निकाला सात करड़ी में तीन, तो दोनों में कॉमन क्या है, सात कॉमन है, तो यहां एक बच जाएगा, वहां अंडर रूट तीन बच जाएगा। आपके बुक में आंसर ऐसे लिखा होगा अंडर रूट तीन प्लस वन मीटर। कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चों, इस प्रकार आप मीना टावर की ऊंचाई आपको प्राप्त हो जाती है। तो आप इसका चाहो तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उम्मीद है कि आपको अभी तक सभी सवालें समझ में आई होंगी प्यारे बच्चों। अगर कहीं भी कोई डाउट हो तो प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो आप एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला सवाल गाइस आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है, समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस। मान लेते हैं प्यारे बच्चों ये कोई 75 मीटर समुद्र तल से ऊंची लाइट हाउस है। क्या है, 75 मीटर इसकी ऊंचाई है। ध्यान से देखना गाइस, 75 मीटर ऊंची लाइट हाउस है। के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाजों का अवनमन कोण तीस अंश और पैंतालीस अंश होता है। यहां से दो समुद्री जहाजों को देख रहे हैं और जहां से अवनमन कोण 30 और कितने का बन रहा है प्यारे बच्चों, 45 का बन रहा है। कितने का बन रहा है, 45 का। तो ध्यान से देखना कि 30 मान लेते हैं वो बिन, ये एक जहाज यहां से है, जहां से जहाज को देखा जा रहा है तो अवनमन कोण कितने का बन रहा है, 30 अंश। अवनमन कोण सदैव ऐसे बनता है प्यारे बच्चों ऊपर की तरफ, तो यहां पर 30 अंश का एंगल बन गया। तो एकांतर अंतः कोण, तो 30 यहां बना तो गाइस 30 यहां पर भी हो जाएगा, इस बात को ध्यान देना, ठीक। क्योंकि हमने पढ़ा दो समांतर रेखाओं के बीच खींची गई तिर्यक रेखाओं के मध्य बना कोण अगर यहां 40 है तो यहां भी 40 होगा, ये चीज प्यारे बच्चों। तो अब यहां 30 हो गया। अब जो अगली जहाज है वो मान लेते हैं यहां पर है, यहां ए नाम दे, यहां बी नाम दे, यहां सी नाम दे, यहां पर कौन नाम दे, डी। अब यहां से जो है जहाज इस जहाज को देख रहा है तो भाई कितने अंश का एंगल बन रहा है, 45 अंश का। कितने अंश का एंगल बन रहा है, 45 अंश का एंगल बन रहा है। तो आगे का रहा है एक जहाज दूसरे, दूसरे जहाज के ठीक पीछे है, तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों दोनों जहाजों के बीच की दूरी कितनी है, एक्स है। दोनों जहाजों के बीच की दूरी कितनी है, एक्स है। इस बात को आप समझिए जरा सा, यही है ना, हाँ, दोनों जहाजों के बीच की दूरी एक्स मान लिए, ठीक। तो ये चीज लिख लेते हैं, माना दोनों जहाजों के बीच की दूरी, बीच की दूरी एक्स है, ठीक। अब ध्यान से देखिए, आपको सबसे पहले अवनमन कोण बना था ना प्यारे बच्चों, तो यहां पर अवनमन कोण 45 हो जाएगा और ये 45 यहां पर आ जाएगा, ठीक। अब पहले हल करेंगे त्रिभुज डीसीए, त्रिभुज डीसीए में, डीसीए में लंब और आधार, तो भैया लंब और आधार किसमें आता है, टेन में, तो टेन तीस बराबर लंब, लंब कौन है भैया, डीसी, और आधार कौन है, एसी है। चलिए इसकी वैल्यू एक बटे करड़ी में तीन होता है। डीसी की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, 75 है, और एसी, ए से लेके सी के बीच की दूरी, तो एसी के बीच की दूरी है x plus B C, x plus क्या हो जाएगा बीसी, देखिए इतना x हो जाएगा इतना बीसी हो जाएगा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें प्यारे बच्चों, तो x plus B C बराबर 75 करड़ी में तीन, समीकरण नंबर एक। इतनी बात आप समझे। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट त्रिभुज की, नेक्स्ट त्रिभुज क्या है आपका, डीसीबी, त्रिभुज डीसीबी में, ठीक। अब त्रिभुज डीसीबी में हम एंगल जो लेंगे वो टेन पैंतालीस का है, बराबर लंब, लंब कौन है भैया, डीसी है, आधार कौन है, बीसी है। इसकी वैल्यू एक होती है, डीसी की वैल्यू पचहत्तर, ये हो गए बीसी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो भाई बीसी की वैल्यू आ गई पचहत्तर मीटर, ठीक। आप इतना समझिए, यानी ये भी आपको पचहत्तर मिल गया। अब हम क्या करते हैं, मुझे नहर की चौड़ाई चाहिए, नहर की चौड़ाई यानी एबी की मान चाहिए। किसका मान चाहिए प्यारे बच्चों, एबी का मान। तो एबी कैसे मिलेगा, ध्यान से देखिए। अब हम नहर की चौड़ाई, सॉरी दोनों जहाजों के बीच की दूरी, तो देखिए चित्र की मदद से इसको लगाना है, तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी, बीच की दूरी, तो जो आपने x माना वो देखिए, जो x है दोनों जहाजों के बीच की दूरी A से लेके B तक है, ए बी, इसको हमको निकालना है तो भाई पूरे टोटल में से, टोटल मतलब AC माइनस बीसी कर दें, AC माइनस क्या कर दे, बीसी। भैया ए बी चाहिए तो AC में से बीसी को घटाना पड़ेगा, बात समझ रहे हैं आप। अब ए बी जो है आपका x है और AC की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, ए से लेके सी के बीच की दूरी, तो ए से लेके सी के बीच की दूरी आपकी यही है भैया, ध्यान से देखिए, x प्लस बी सी को हम AC लिख सकते हैं, x प्लस बी सी को हम क्या रख सकते हैं, AC, यहां देखिए हमने रखा है, ये किसके बराबर है भैया, AC के, तो AC किसके बराबर है, पचहत्तर कड़ी में तीन, ठीक। और BC, BC की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, पचहत्तर, दोनों में कॉमन कितना है, पचहत्तर, तो यहां कड़ी में तीन बच गया, यहां माइनस एक बच गया, ठीक। तो ये x की वैल्यू आ गई। तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी जो आई वो पचहत्तर अंडर रूट में तीन माइनस एक मीटर आ गया, ठीक। तो प्यारे बच्चों आप इस प्रकार आपका तेरह नंबर प्रश्न कंप्लीट होता है। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। आपको चौदह नंबर प्रश्न स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, साथ में जो बना हुआ चित्र है वो आपको व्हाइट बोर्ड पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है, एक दशमलव दो मीटर लंबी एक लड़की भूमि से अट्ठासी दशमलव दो मीटर की ऊंचाई पर एक क्षैतिज रेखा में हवा में उड़ रहे गुब्बारे को देखती है। देखिए ये जो लड़की है इसकी लंबाई एक दशमलव दो मीटर है प्यारे बच्चों, और ये एक दशमलव दो मीटर लंबी लड़की हवा में उड़ रहे दो गुब्बारे को देखती है, सॉरी एक गुब्बारे को देखती है, और किसी भी क्षण लड़की के आंख से गुब्बारे का उन्नयन कोण साठ अंश है, यानी जब लड़की उस गुब्बारे को देखती है तो ये जो गुब्बारा बिंदु जी पर बना हुआ गुब्बारा है, उस समय लड़की के शिखर, लड़की के आंख के द्वारा गुब्बारे को जब देख रही थी तो उस समय का जो उन्नयन कोण है प्यारे बच्चों, यहां से लेके यहां तक का जो है साठ अंश बनता है। और परंतु आगे करा कुछ समय बाद उन्नयन कोण घटकर तीस अंश हो जाता है, यानी कुछ समय बाद यानी गुब्बारा कुछ दूरी चली जाती है। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि कुछ समय में चली गई दूरी x है, तो जो दूरी यहां पर होगी वही दूरी यहां पर भी होगी प्यारे बच्चों, यहां से लेके यहां तक, ठीक, वही दूरी आप x यहां भी मान सकते हैं, यहां से लेके यहां तक। और टोटल दूरी यहां से लेके यहां तक की दूरी क्या मान लेते हैं, y मान लेते हैं। ये ध्यान देना है। आगे क्या कर रहा है कि कुछ समय बाद, मतलब कुछ समय जब गुब्बारा x दूरी तय कर लेता है तो उन्नयन कोण साठ से तीस अंश हो जाता है। तो आगे कह रहा है प्यारे बच्चों, इस अंतराल के दौरान गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करना है। तो देख लो यारो, गुब्बारे के द्वारा जो तय की गई दूरी है ना, वो जी से एफ तक गया है, जो कि एक्स आपने माना है। तो वो एक्स कैसे ज्ञात होगा, जब आपको वाई पता होगा। जब आपको क्या पता होगा प्यारे बच्चों, टोटल वाई पता हो, और वाई में से अगर हमको ये वाली दूरी घटा दें तो हमको अगली दूरी पता चल जाएगा। तो अगली दूरी ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या मान लेते हैं कि इसको जो हमने x इधर वाले को माना है, ठीक, वो x आपने माना ही है, ठीक, कोई बात नहीं, चलो अच्छा x मान ही लिए तो मान ही लिए। तो मानते हैं, माना गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी x है, माना गुब्बारे द्वारा गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी तय की गई दूरी कितनी है, x है, ठीक। आप इतना समझ पाए, इतनी बात आपने समझा, यही आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अगर हम त्रिभुज लेंगे तो त्रिभुज पकड़ते हैं प्यारे बच्चों जी डी ई से, त्रिभुज जी डी ई में, त्रिभुज जी डी ई में दिखाई पड़ रहा है, त्रिभुज जी डी ई में आप यहां पर ध्यान से अगर देख पा रहे होंगे तो पूरा यहां से लेकर क्षैतिज से लेकर अट्ठासी दशमलव दो मीटर है और लड़की स्वयं एक दशमलव दो मीटर लंबा लंबी है। तो भैया जब लड़की एक दशमलव दो मीटर लंबी है तो यहां से लेके अट्ठासी दशमलव दो है, हमको यहां से यहां तक की चाहिए, तो इतनी दूरी इसमें से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जब आप कम कर दोगे प्यारे बच्चों तो सत्तासी मीटर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सत्तासी मीटर। यानी जहां लड़की लड़की के आंख से और गुब्बारे के बीच की दूरी टोटल कितना है, सत्तासी मीटर है। इस बात को ध्यान देना है। सत्तासी कैसे आ, अट्ठासी दशमलव दो में से एक दशमलव दो मीटर घटा दिए, ठीक।
अब आइए त्रिभुज GDE में अब आप देख पा रहे होंगे ये लंब दिया है, आधार की जरूरत है प्यारे बच्चों, तो आधार की जरूरत है तो लंब और आधार किसमें आता है, टेन में आता है। तो टेन साठ बराबर लंब बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, आधार हो जाएगा। और यहां लंब कौन है, जीडी है, लंब कौन है, जीडी है। और आधार कौन है प्यारे बच्चों, आधार आपका ईडी है, ईडी है। चलिए अब टेन साठ अंश की वैल्यू है प्यारे बच्चों करड़ी में तीन, और यहाँ जीडी की वैल्यू पता है, जीडी की वैल्यू कितनी है, पूरा सत्तासी है, और ईडी की वैल्यू नहीं पता है। तो हम अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ईडी इक्वल टू आ जाएगा सत्तासी बटे करड़ी में तीन। मतलब समझ पाए, ये यहां चला गया, ये यहां आ गया। अगर परिमेयीकरण कर दे तो अंडर रूट तीन से गुणा करेंगे, अंडर रूट तीन से क्या करेंगे, भाग करेंगे, तो सत्तासी का गुणा करड़ी तीन में करेंगे तो भैया सत्तासी करड़ी में तीन आएगा, और इनका गुणा इनसे कर देंगे तो तीन हो जाएगा। तीन दूनी छह बचा दो और तीन नवा सत्ताईस, मतलब उनतीस करड़ी में तीन आया। ये ईडी की वैल्यू आई है, किसकी वैल्यू, ईडी की वैल्यू। हमको ये नहीं ज्ञात करना है, हमको तो वो ज्ञात करना है अगली दूरी। अब हम लेंगे अगला त्रिभुज F C E, E F C, त्रिभुज ई एफ सी में। अब इस बार एंगल ई एफ सी में तीस है, तो टेन तीस बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार। लंब इस बार कौन है, एफ सी है, और आधार कौन है, पूरा यहां से लेके वहां तक ई सी है। देख लीजिए एक बार, ये पूरा यहां तक यहां तक लंब है, यहां से लेके यहां तक क्या आधार है, एफ सी बटे ई सी। अब टेन तीस की वैल्यू होती है एक बटे करड़ी में तीन। अब एफ सी, एफ सी की वैल्यू टोटल सत्तासी है प्यारे बच्चों, यहां से लेके यहां तक की दूरी इसी के तो बराबर होगी सत्तासी। और आधार, आधार है आपका दो भागों में टूटा है, एक है एक्स भागों में और एक है प्यारे बच्चों यहां तक x plus ED, x plus ED. तो यहां पर आ जाएगा एक्स, उसको मानते हैं, देखिए एक्स को हम लोग लिख रहे हैं डीसी, एक्स को क्या लिख रहे हैं डीसी, तो डीसी प्लस क्या हो जाएगा ईडी। देख पा रहे हैं डीसी प्लस ईडी। ईसी को ई से लेके सी तक की दूरी को हमने ईडी और डीसी में तोड़ दिया।
अब इधर आगे देखिए, यहां मिलता है एक बटे कड़ी में तीन बराबर, यहां पर आपके पास सत्तासी है ही है। अब डीसी प्लस क्या आ गया ईडी। तो अगर आप ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, तो इस स्टेप, स्टेप को मूव करते हैं थोड़ी देर के लिए, अब एक स्टेप और हल करते हैं। यहां से गुणा करते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो डीसी प्लस क्या आ जाएगा, ईडी आ जाएगा बराबर सत्तासी का गुणा करड़ी तीन में कर देंगे तो सत्तासी करड़ी तीन हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर हुई? अब आप देखिए यहां से आपको अगर हम ईडी उठा के उधर कर दें तो डीसी बराबर सत्तासी करड़ी में तीन माइनस ईडी हो जाएगा, प्लस ईडी गया तो माइनस ईडी हो गया। अब डीसी को ही आपने एक्स माना जो कि आपको ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, और ये आपका हो गया सत्तासी करड़ी में तीन, और ईडी, ईडी की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, उनतीस करड़ी में तीन है, उनतीस करड़ी में तीन। अब आप अंडर रूट तीन दोनों में कॉमन है तो क्या बच जाएगा, सत्तासी माइनस उनतीस करड़ी में तीन कॉमन हो गया, घटा देते हैं, सत्रह में से नौ घटाओगे तो आठ आ जाएगा, यहां बचा सात में से दो घटाएंगे पांच, तो अट्ठावन करड़ी में तीन, यानी गुब्बारे द्वारा चली गई जो दूरी थी वो अट्ठावन करड़ी में तीन आया। आप चाहो तो अंडर रूट तीन की वैल्यू रखकर हटा सकते हैं या तो आप यहां पर छोड़ सकते हैं। तो जहां गुब्बारे द्वारा जो तय की गई दूरी थी वो अट्ठावन अंडर रूट तीन मीटर आया है प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका ये चौदह नंबर प्रश्न पूर्ण रूप से कंप्लीट होता है। उम्मीद है कि आपको समझ में भी आया होगा। अब हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह का। पंद्रह की शुरुआत करने से पहले हम आपको बता देते हैं प्यारे बच्चों, यहां से चौदह पंद्रह जो भी सवाल हैं वो आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब हैं प्यारे बच्चों, तो आप इसको अच्छे तरीके से पढ़िएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न की बात। इस स्क्रीन पे आपको प्रश्न नंबर पंद्रह सवाल दिखाई पड़ रहा होगा और उसका जो डायग्राम है वो आपके व्हाइट बोर्ड पे दिखाई पड़ रहा होगा। ठीक, तो बात करते हैं, एक सीधा राजमार्ग एक मीनार के पाद तक जाता है। ये कोई गाइस सीधा राजमार्ग है जो बी से क्यू तक, यानी मीनार के पाद बिंदु तक जा रहा है, ये राजमार्ग है प्यारे बच्चों। आगे करा, मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 डिग्री के अवनमन कोण पर देखता है, यानी इस मीनार के शिखर पर एक व्यक्ति खड़ा है। ठीक, अब मीनार के शिखर पर एक व्यक्ति खड़ा है और यहां से उस कार को देख रहा है, तो कार को देखने के बाद अवनमन कोण यहां पर 30 अंश का बनता है प्यारे बच्चों, यहां पर ये अवनमन कोण बना है। तो ये जो अवनमन कोण है एकांतर कोण के कारण ये वाला कोण आपका इस कोण के बराबर हो जाता है, अर्थात 30 अंश यहां भी आ जाते हैं। फिर उसके बाद कह रहा है और मीनार के पाद की ओर एक समान से चला जाता है। यानी जो यहां पर ये कार थी प्यारे बच्चों, ये जो कार थी, ये कार यहां से मीनार के पाद बिंदु तक चला जा रहा था एक समान चाल से। छह सेकंड बाद, छह सेकंड बाद वो अवनमन कोण साठ अंश हो जाता, मतलब कार यहां से यहां तक चली जाती है। कार बी से ले बी से चलकर कहां पहुंच जाती है प्यारे बच्चों, सी तक पहुंच जाती है और छह सेकंड समय लग जाता है। तो आगे कह रहा है, ध्यान से समझिएगा, कार बी से सी तक जाने में उसे छह सेकंड का क्या लग गया, समय लग गया, अवनमन कोण साठ अंश हो गए। तो भाई फिर कह रहा है कि बताओ इस बिंदु से मीनार के पाद बिंदु तक, अर्थात इस बिंदु से इस बिंदु तक जाने में लिया गया समय बताइए। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों सी से क्यू तक, यानी बिंदु सी से क्यू तक जाने में कार के द्वारा लिया गया समय टी है, टी मान लिए। क्या मान लिए प्यारे बच्चों, टी मान लिए। क्या इतनी बात क्लियर हुई? अब हम दोनों त्रिभुज को हल कर लेते हैं धीरे धीरे करके। पहला त्रिभुज है त्रिभुज ओ बी क्यू, त्रिभुज ओ बी क्यू देख पा रहे हैं आप, त्रिभुज O B Q, triangle O B Q में जो कोण है वो कितना है प्यारे बच्चों, तीस का, टेन तीस बराबर लंब, लंब कौन है, ओ क्यू है, लंब बटे आधार, लंब यहां कौन है, ओ क्यू है, और आधार कौन है प्यारे बच्चों, आधार पूरा बी क्यू है। ठीक, टेन तीस अंश की वैल्यू होती है एक बटे करड़ी में तीन, और यहां ओ क्यू बटे क्या हो जाएगा, बी क्यू। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो बी क्यू इक्वल टू आ जाएगा अंडर रूट तीन ओ क्यू, समीकरण नंबर एक। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो पा रही होगी प्यारे बच्चों? उम्मीद है कि आपको यहां तक समझ में आया होगा। अब हम दूसरे त्रिभुज को हल करेंगे, त्रिभुज ओ सी क्यू, ट्रायंगल ओ सी क्यू में, त्रिभुज ओ सी क्यू में जो एंगल है वो भाई टेन साठ का है, और टेन साठ बराबर होता है लंब बटे आधार। अब ध्यान से देखिए, यहां जो लंब है, लंब है ओ क्यू, लंब है ओ क्यू, और आधार इस बार कौन हो गया, सी क्यू हो गया, और इसकी वैल्यू अंडर रूट तीन होता है। सी क्यू यहां चला है, अंडर रूट तीन यहां चला जाए, तो सी क्यू बराबर आ जाएगा ओ क्यू बटे अंडर रूट तीन। ठीक, समीकरण नंबर दो। अब समीकरण एक बटे समीकरण दो कर देते हैं प्यारे बच्चों, समीकरण एक बटे समीकरण दो, बस। तो समीकरण एक बटे समीकरण दो। तो समीकरण एक क्या है? समीकरण एक है B Q left hand side है और लेफ्ट हैंड साइड में इधर क्या है? सी क्यू बराबर ओ क्यू और इधर क्या है? अंडर रूट तीन ओ क्यू और अगले वाले में क्या है? ओ क्यू बटे अंडर रूट तीन, ओ क्यू ओ क्यू बटे अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन कहां पहुंच जाएगा? ऊपर, ओ क्यू से ओ क्यू कैंसिल हो जाएगा। तो जो यहाँ बी क्यू बटे सी क्यू बराबर यहाँ अंडर रूट तीन का गुणा अंडर रूट तीन से कर देंगे तीन आ जाएगा। ठीक, तीन आ गए। क्या इतनी बात समझ में आया? तो अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो यहां क्रॉस मल्टीप्लाई करते ही जो बी क्यू आएगा वो तीन सी क्यू के बराबर हो जाएगा, तीन सी क्यू के बराबर हो जाएगा। इस बात को मुझे ध्यान देना है, इस बात को मुझे ध्यान देना है प्यारे बच्चों कि यहां से यहां तक जाने में छह सेकंड का समय लगा है, बस इतना बात ध्यान देना है। अब देखो जो बी क्यू है वो तीन सी क्यू के बराबर है। अगर हम चित्र से देखें तो बी क्यू को हम लिख सकते हैं B C plus C Q, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं ना भैया। हमने कहा बी क्यू के स्थान पे B C plus C Q लिखा जा सकता है, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो आइए सेकंड स्टेप में समझते हैं। तो बी क्यू को लिख रहे हैं बी सी और प्लस क्या लिख रहे हैं सी क्यू बराबर तीन सी क्यू। अब ये प्लस सी क्यू उधर चला जाए तो माइनस सी क्यू हो जाएगा, समझे आप? तो ये उधर चला गया तो तीन C Q minus C Q, तीन में से एक घट जाएगा तो दो सी क्यू और ये आ गया बी सी। ठीक, अब आप समझ लीजिए जरा सा प्यारे बच्चों, अगर दो उधर गुणा में तो इधर आ जाएगा तो भाग में हो जाएगा बी सी बटे दो बराबर सी क्यू। अब आप समझ पा रहे हैं जो ये सी क्यू दूरी है वो बी सी का आधा है, सी क्यू जो दूरी है वो बी सी का क्या है, आधा है। अब बी सी छह सेकंड में तय कर रहा था, तो बताओ सी क्यू जो बी सी जब छह सेकंड में तय कर रहा है और बची दूरी जो सी क्यू है वो तो बी सी का आधा ही, बी बीसी का आधा है ना, तो छह सेकंड का आधा कितना हो जाएगा, तीन सेकंड। मतलब सी क्यू दूरी तय करने में उसे तीन सेकंड का समय लगेगा। आप समझ पाए, समझ पाए प्यारे बच्चों? अब इन्हीं चीज को हम यहां पर रख लेते हैं, यानी थोड़ी सी और बचा बस। तो आइए लिखेंगे, वो जो बीसी है, बीसी दूरी तय करने में, बीसी दूरी तय करने में लगा समय, लगा समय छह सेकंड था। कितना था? छह सेकंड था। तो भैया सी क्यू दूरी तय करने में, सी क्यू दूरी तय करने में लगा समय, लगा समय बराबर हो जाएगा बीसी दूरी तय करने में लगा समय। तो बीसी दूरी तय करने में लगा समय छह है और बटे क्या हो जाएगा दो। वहां से देखिए छह बट बीसी, बीसी को तय करने में छह सेकंड, तो दो तिहाई छह, तो भैया कितना समय लग गया, तीन सेकंड। कितना, तीन सेकंड। यानी हम कह सकते हैं सी से पा, सी से मीनार के पाद बिंदु तक, सी से मीनार के पाद बिंदु तक जाने में लगा समय, जाने में लगा समय बराबर कितना प्यारे बच्चों, तीन सेकंड। इस प्रकार आप इस प्रश्न को पूर्ण रूप से सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा प्यारे बच्चों, परंतु आप इसका एक बार सेल्फ रिवाइज जरूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं प्यारे बच्चों। ठीक, तो उम्मीद है कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर सोलह की। गाइस, इस अध्याय का और इस सेशन का लास्ट सवाल है ये प्यारे बच्चों। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को दोस्तों के पास शेयर नहीं किया होगा तो एक बार दोस्तों के पास इस सेशन को जबरदस्त शेयर कीजिएगा प्यारे बच्चों। जैसे आपको समझ में आ रहा है वैसे उन सभी यूपी बोर्ड वाले प्यारे बच्चों को समझ में आना चाहिए। तो भाई ध्यान से देखिए, सोलहवां नंबर प्रश्न करा, मीनार के आधार से एक सरल रेखा में चार मीटर और नौ मीटर, चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर दो बिंदु स्थित हैं, जहां से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण पूरक कोण है। बहुत ही गजब सवाल है प्यारे बच्चों, बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से देखना। ये प्रश्न नंबर सोलह हो गए। भैया मान लेते हैं हम ये कोई मीनार हो गई, क्या मान ली ये कोई मीनार हो गया, समझ रहे हैं। अब ये मीनार हो गई, अब मीनार से करा है कि मीनार से करा नौ मीटर दूर, नौ मीटर दूर एक बिंदु है, तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों नौ मीटर की दूरी पर एक बिंदु ए है और चार मीटर की दूरी पर एक बिंदु है, चार मीटर की दूरी पर एक बिंदु क्या है भैया, बी है ना। अब ध्यान से आगे, अगर मैं मान लेता हूं मीनार जो है पी और क्यू है, मीनार की ऊंचाई क्या है, पी और क्यू है, इतनी बात समझे। कोई मीनार है जो पी और क्यू है, पी से 9 मीटर की दूरी पर बिंदु ए है, पी से 4 मीटर की दूरी पर एक बिंदु क्या है, पी है। समझ पाए आप। अब करा है कि इन दोनों बिंदुओं से, इन दोनों बिंदुओं से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण, इन दोनों बिंदुओं से मीनार के शिखर का जो उन्नयन कोण है वो पूरक कोण है। भाई पूरक कोण का मतलब होता है दो कोणों का योग नब्बे हो।
ठीक, तो मान लेते हैं यार अगर ये थीटा होगा या अगर ये थीटा हो तो अगला वाला हो जाएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि दो में दोनों मिलकर 90 ही होते हैं, तो 90 माइनस थीटा हो जाएगा प्यारे बच्चों। अब हम इस अब आगे क्या कर रहा है, तो आपको सिद्ध करना है कि मीनार की ऊंचाई 6 मीटर है। सिद्ध करना है कि मीनार की ऊंचाई 6 मीटर है। तो आइए आराम से हम लोग हल करेंगे। तो पहले जो दिया है वो देख लेते हैं। सिद्ध करना है, सिद्ध करना है मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई 6 मीटर है। सिद्ध करना है कि मीनार की ऊंचाई कितनी है, मीनार की ऊंचाई 6 मीटर है। किसी को कोई दिक्कत? चलिए तो त्रिभुज हल करते हैं। त्रिभुज क्यू पी ए में, त्रिभुज क्यू पी ए में एंगल कौन है भैया? टेन थीटा है, बराबर लंब, लंब कौन है? क्यूपी, और आधार कौन है? एपी। ठीक, तो टेन थीटा बराबर क्यूपी, क्यूपी की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों पता नहीं, परंतु एपी पता है कितना है, 9 है। समीकरण नंबर 1। इसी प्रकार अगला ट्रायंगल हल करते हैं क्यूपीबी में। ट्रायंगल क्यूपीबी में एंगल कौन है भैया? टेन, एंगल है टेन नब्बे माइनस थीटा इक्वल टू लंब बटे आधार, लंब कौन है? क्यूपी है, और आधार कौन है? पीबी है। ठीक, तो टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर प्यारे बच्चों त्रिकोणमिति में आपने पढ़ा होगा तो कॉट थीटा होता है। क्या होता है? कॉट थीटा। समझ पाए आप? या तो आप यही रखे रहिए, बाद में भी हटा लीजिएगा। तो देखिए तो ये आ जाएगा टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्यूपी की वैल्यू तो नहीं पता, परंतु पीबी की वैल्यू पता है कितना है, 4 है। कितना है प्यारे बच्चों? 4। क्या इतनी बात आपको समझ में आया? तो इसे हम बना लेते हैं समीकरण नंबर 2। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब जो समीकरण 1 और 2 है उसी का क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं, बस सवाल कंप्लीट हो जाएगा। समीकरण 1 व 2 का गुणा करने पर, क्या करने पर प्यारे बच्चों? गुणा करने पर। तो जब आप समीकरण 1 को देखेंगे तो समीकरण 1 है tan थीटा बराबर क्या, tan थीटा गुणे अगला है tan नब्बे माइनस थीटा, tan नब्बे माइनस थीटा बराबर इधर गुणा में क्या है भैया क्यूपी बटे नौ और इधर गुणा में है क्यूपी बटे चार, क्यूपी बटे चार। अब इधर देखिए टेन नब्बे, टेन थीटा तो है ही अपने स्थान पे, इंटू टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा। क्यूपी का गुणा क्यूपी से कर देंगे तो क्यूपी का वर्ग और नौ चौके कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? अब देखिए टेन को हम लिख सकते हैं एक बटे कॉट थीटा इंटू क्या हो जाएगा, ये कॉट थीटा बराबर। अब देखिए अगर हम मान ले प्यारे बच्चों मीनार की ऊंचाई कितनी है, एच है, तो क्यूपी के स्थान पे हम एच का स्क्वायर रख दें बराबर छत्तीस। ये ये कैंसिल, छत्तीस के छत्तीस, एच स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया छत्तीस। इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट लगता है। फिलहाल इसकी वैल्यू प्लस माइनस छह आएगी, परंतु हम प्लस छह लिखेंगे क्योंकि ऊंचाई या दूरी ऋणात्मक नहीं होती। इस प्रकार से सिद्ध होता है कि मीनार की जो ऊंचाई है वो कितनी है, छह मीटर है। तो प्यारे बच्चों सभी सवाल के जैसा ये भी सवाल बिल्कुल आसान भाषा में हमने आपको समझा दिया है। उम्मीद है कि प्यारे बच्चों पूरा, पूरी क्लास में आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई डाउट नहीं रह गया होगा। प्यारे बच्चों अगर कहीं भी कोई डाउट रह गया होगा या मैं आपको किसी भी प्रकार की जो सवाल आए थे उन सवालों को नहीं समझ में आया होगा तो प्यारे बच्चों कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए। हाँ एक बात और, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you all dear student.